आज हम बात करेंगे EVS से रिलेटेड बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की, जो कि आपके CTET exam की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। अगर आप भी CTET exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो और इसके सभी प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है हमारा स्कूल जाना। तो बच्चे किस प्रकार से स्कूल जाते हैं। बांस और रस्सी के पुल का उपयोग कहाँ पर किया जाता है? तो बांस और रस्सी के पुल का प्रयोग किया जाता है आपका असम राज्य में। नेक्स्ट है आपका ट्रॉली। ट्रॉली का यूज किया जाता है आपका लद्दाख में। नेक्स्ट है आपका सीमेंट का पुल। सीमेंट का पुल सामान्य क्षेत्र या फिर समतल या फिर पानी के ऊपर बनाया जाता है। नेक्स्ट है बल्लम लकड़ी, जो कि केरल में पाई जाती है। ये लकड़ी की एक छोटी नाव होती है। नेक्स्ट है ऊँट गाड़ी। ऊँट गाड़ी का प्रयोग आपका राजस्थान राज्य में किया जाता है। नेक्स्ट है बैलगाड़ी। बैलगाड़ी मैदानी इलाकों के गांव में। और आपका नेक्स्ट है रास्ते पथरीले और आसमान हैं, ये कहाँ पर? तो ये पाए जाते हैं आपका उत्तराखंड राज्य में। नेक्स्ट पॉइंट है ज़्यादातर पंछियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। नेक्स्ट है पंछी एक ही समय में दो अलग अलग चीज़ों पर नज़र डालते हैं। जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। नेक्स्ट है पक्षी जब दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है, और जब अलग अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनका देखने का दायरा बढ़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे 4 गुना दूरी से ही देख पाते हैं। नेक्स्ट है जो चीज़ हमें 2 मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है वह चीज़ ये पक्षी 8 मीटर की दूरी से देख पाते हैं। नेक्स्ट है एक पक्षी की आंखें उसके सिर पर होती हैं और उनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद जैसे कान होते हैं। इन्हीं की मदद से पक्षी सुनते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं। मगरमच्छ के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन हम उन्हें आसानी से देख नहीं सकते। जानवरों पर अलग अलग पैटर्न उनकी त्वचा पर बालों के कारण होते हैं। किसी जानवर के शरीर पर बालों के बिना कोई पैटर्न नहीं होता।
ये क्वेश्चन आपका आया था CTET सितंबर 2016 वाले एग्जाम में। कान वाले जानवर और शरीर पर बाल होते हैं, वे सभी जानवर जन्म देते हैं यानी बच्चे देते हैं। नेक्स्ट है आपका शरीर के बाहर बिना कान या छेद वाले जानवर अंडे देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हम बात करते हैं, सबसे बड़ी मादा हाथी झुंड की मुखिया बन जाती है। झुंड में कोई नर हाथी नहीं होते, वे 14 या 15 साल की उम्र में झुंड को छोड़ देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, एक वयस्क हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम तक पत्ते और टहनियाँ खा सकता है। नेक्स्ट है, हाथी दिन में केवल 2 से 4 घंटे सोते हैं। कीचड़ हाथी की त्वचा को ठंडा रखता है, यानी हाथी कीचड़ में खेलना अधिक पसंद करते हैं। उनके बड़े कान भी पंखे की तरह काम करते हैं। वे खुद को ठंडा रखने के लिए उन्हें फड़फड़ाते हैं, जिससे हाथी के शरीर को ठंडक मिलती है। नेक्स्ट है, झुंड में 10 से 12 मादा हाथी और बच्चे होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, खेजड़ी गांव राजस्थान में जोधपुर के पास है। लगभग 300 साल पहले इस गांव के लोगों को बचाया था। नेक्स्ट पॉइंट है, खेजड़ी गांव के लोग बिश्नोई कहलाते थे। खेजड़ी का पेड़ ज़्यादा पानी के बिना बड़ा हो सकता है। यह फलियां देता है और कीड़ों से प्रभावित नहीं होता। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में बोचाहा गांव है। मधुमक्खियां अक्टूबर से दिसंबर तक अपने अंडे देती हैं, यानी मधुमक्खियों के अंडे देने का सही समय माना जाता है अक्टूबर से दिसंबर। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। प्रत्येक मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में केवल कुछ नर होते हैं। छत्ते में अधिकांश मधुमक्खियां श्रमिक होती हैं। श्रमिक के रूप में नर मधुमक्खियों की कोई विशेष भूमिका नहीं होती। ट्रेन कच्छ गुजरात में गांधीधाम से शुरू होती है। गुजरात का खाना है आपका ढोकला चटनी, नींबू वाले चावल, वो भी मिठाई के साथ। मड़गांव आपका गोवा में है। कोझिकोड से केरल तक के मार्ग में कुल 2000 पुल और 92 सुरंगें हैं। कोझिकोड दक्षिण भारत में केरल राज्य में मालाबार तट पर एक शहर है। इसे कालीकट के नाम से भी जाना जाता है। गुजरात से केरल के रास्ते में ट्रेन पार करती है। महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, फिर भारतीय राज्य केरल पहुंचती है। यहाँ की भाषा है, जो भाषा यहाँ बोली जाती हैं वो कौन कौन सी भाषा कौन से राज्य में बोली जाती हैं। मलयालम आपकी केरल में बोली जाती है। कोंकणी कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा और केरल के कुछ हिस्सों में बोली जाती है। मराठी भाषा आपकी महाराष्ट्र, गोवा, दमन और दीव, दादरा और नागर हवेली। गुजराती आपका गुजरात में बोली जाती है। कन्नड़ बोली जाती है आपकी कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु।
और आपका महाराष्ट्र में। नेक्स्ट पॉइंट है, फेरी केरल में उपयोग की जाने वाली एक नाव है। इसका जो विवरण है, विवरण आप ट्रेन टिकट पर पा सकते हैं। इसमें आपका ट्रेन नंबर, यात्रा की शुरुआत की तारीख, बर्थ और कोच संख्या, किराया यानी टिकट की लागत, दूरी वो भी किलोमीटर में, ये सभी आपका इस पर लिखी हुई हो सकती हैं। क्वेश्चन बनता है आपका, ट्रेन टिकट पर PNR दिखाता है तो क्या क्या दिखाता है? ऑप्शन है आपके यात्री संख्या रिकॉर्ड, सेकंड ऑप्शन है यात्री का नाम रिकॉर्ड, थर्ड ऑप्शन है व्यक्तिगत नाम रिकॉर्ड, फोर्थ ऑप्शन है व्यक्तिगत कार्ड संख्या। तो ट्रेन टिकट पर PNR क्या दिखाता है? तो व्यक्तिगत नाम रिकॉर्ड ये दिखाता है। ऑप्शन सी इसका सही होगा। एक और क्वेश्चन बनता है आपका ट्रेन टिकट से रिलेटेड, वो इस प्रकार से है, आरक्षित रेल टिकट से निम्नलिखित में से कौन सी जानकारी प्राप्त की जा सकती है? बुकिंग की तारीख और समय, यात्रा शुरू होने की तारीख और समय, कोच नंबर, बर्थ नंबर और किराया, यात्रियों का नाम, आयु और लिंग, नाम, बोर्डिंग स्टेशन और अंतिम स्टेशन के साथ ट्रेन नंबर, गंतव्य पर पहुंचने की तिथि और समय। तो ये जो ऑप्शन दिए हैं आपके पॉइंट में ABCD, इसके अकॉर्डिंग आपका कौन सा सही होगा? तो पॉइंट नंबर बी आपका सही होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसमें आपके चारों पॉइंट्स सही दिए हैं, जैसे कि ए, बी और सी, डी। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में। तो पॉइंट है आपका, क्या तुमने अखबार में इनके बारे में पढ़ा है? कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर, जिसे हम कहते हैं भारोत्तोलक, ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। इनके पापा पुलिस में हवलदार हैं। जब ये 12 साल की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास करने लगी। अब वे एक बार में 130 किलोग्राम तक वजन उठा लेती हैं। कर्णम मल्लेश्वरी ने भारत के बाहर 29 मेडल जीते हैं। उनकी 4 बहनें भी रोज़ वजन उठाने का अभ्यास करती हैं। अब हम बात करते हैं मधुबनी पेंटिंग के बारे में। पॉइंट नंबर फर्स्ट है आपका, चित्र में डिजाइन को मधुबनी कहा जाता है। यह लोक कला का एक बहुत पुराना रूप है। बिहार में एक जिला है जिसे मधुबनी कहा जाता है, उसी के नाम पर इस पेंटिंग का नाम पड़ा। यह चावल के पाउडर के पेस्ट से पेंटिंग बनाई जाती है जिसमें रंग मिलाया जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है, इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूलों और पेड़ों के रंग आदि का प्रयोग किया जाता है। यानी इस पेंटिंग में, मधुबनी पेंटिंग में प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता है। चित्रों में इंसानों, जानवरों, पेड़ों, फूलों, पंछियों, मछलियों और कई अन्य प्रकार के जानवरों को दिखाया गया है। नेक्स्ट है पेलवनिका गांव आपका कर्नाटक में है। गिजुभाई बधेका गुजरात में रहते थे। उन्होंने बच्चों के लिए कई कहानियाँ लिखी। एक भारतीय रॉबिन अपने अंडे सड़क के किनारे पत्थरों के बीच में देती है। कोयल कोए के घोंसले में अपने अंडे देती है। पंछी अपने अंडे देने के लिए ही घोंसले का निर्माण करते हैं। चूजे बड़े होने के बाद अपना घोंसला छोड़ देते हैं। नल्लमदा आंध्र प्रदेश में है। हिलगुंडी गांव आपका कर्नाटक में है। हिलगुंडी में बच्चों की पंचायत जो भीम संघ कहा जाता है। बरगद के पेड़ के बारे में जो लटकती हुई शाखाओं की तरह दिखता है वह वास्तव में इस पेड़ की जड़ें हैं। डेजर्ट ओक यानी रेगिस्तानी ओक एक पेड़ है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ओक के पेड़ की जड़ें गहराई तक जाती हैं और पानी पेड़ के तनों में जमा हो जाता है। अब है नेक्स्ट पॉइंट, असम में चावल की नई फसल के अवसर पर बिहू उत्सव मनाया जाता है। आपसे एक क्वेश्चन बनता है कि बिहू का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? बिहू या फिर कटी बिहू ये आपका असम राज्य में मनाए जाते हैं। नेक्स्ट है आपका माघ बिहू 14 और 15 जनवरी को या फिर असमिया कैलेंडर के 10वें महीने के पहले और दूसरे माह में मनाया जाता है। बिहू के अवसर पर बांस में भेला घर बनाते हैं। मुक्तापुर गांव आंध्र प्रदेश तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली जिले में है। नेक्स्ट है आपका पोचमपल्ली जिले में पारंपरिक व्यवसाय है कालीन बुनाई, खिलौना बनाना, इत्र उत्पादन आदि। ये चीज़ें उस जगह के नाम से प्रसिद्ध हो गई हैं जहां उन्हें बनाया जाता है, जैसे कि कुल्लू शॉल, मधुबनी पेंटिंग, असम रेशम, कश्मीरी कढ़ाई आदि। अब है आपका अबू धाबी है, तो ये आपका है संयुक्त अरब अमीरात में। चिट्टप्पन आपका यहाँ मलयालम में पिता के छोटे भाई को कहते हैं। कुंजम्मा आपका मलयालम में पिता के छोटे भाई की पत्नी को कहते हैं। केरल में कई फलों के पेड़ मिलते हैं जैसे कि नारियल, केला, कटहल, पपीता, सुपारी आदि। नेक्स्ट है आपका रेगिस्तान में उगने वाला एकमात्र पेड़ है खजूर।
नेक्स्ट है, केरल में विभिन्न मसाले मिलते हैं जैसे कि तेज़पत्ता, इलायची, काली मिर्च आदि। गरम मसाला छोटी और बड़ी इलायची, लौंग, जीरा, दालचीनी, काली मिर्च, सौंठ आदि से बना हुआ होता है। लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म भारतीय नौसेना में एक डॉक्टर हैं। लेफ्टिनेंट वहीदा परेड का नेतृत्व करने वाली पहली महिला हैं। वहीदा प्रिज्म जम्मू और कश्मीर के राजौरी जिले में धन्नड़ी से हैं। अब है नेक्स्ट पॉइंट, परेड में कुल आदेशों की संख्या 36 होती है। प्रिज्म ऐसा कांच होता है जो 7 रंग दिखाता है। तिब्बती, जिसे भोटी भी कहा जाता है, लद्दाख में बोली जाने वाली ये एक भाषा है। भोटी भाषा में माँ को आमाले कहा जाता है। भोटी भाषा में पिता को आवाले कहा जाता है। रेशम का कीड़ा अपनी मादा कीड़ा को उसकी गंध से कई किलोमीटर की दूरी से पहचान लेता है, यानी ढूंढ सकता है। चींटियां चलते समय ज़मीन पर कुछ ऐसा पदार्थ छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता आसानी से मिल जाता है। मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवों की और हमारे शरीर की गर्मी से हमें ढूंढ लेते हैं। सड़कों पर कुत्तों की अपनी जगह बटी हुई होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया हुआ है। जैसे हमें इतने सारे रंग दिखाई देते हैं, उतने रंग जानवरों को दिखाई नहीं देते। आमतौर पर माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं। रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को काली और सफ़ेद ही देख पाते हैं। सांप के बाहरी कान नहीं होते, ज़मीन पर हुए कंपन को ही वह महसूस कर पाता है। जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर चीता को देख के एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। नेक्स्ट है आपका, कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं। जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक अलग तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरी तरह की आवाज़ निकालते हैं। मछलियाँ खतरों की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। कुछ जानवर भूकंप या तूफान आने से कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगल में रहते हैं वे जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं। वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है। सन 2004 दिसंबर में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई। उन्होंने वह इलाका खाली कर दिया। इस प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। डॉल्फिन भी एक अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालती हैं और एक दूसरे से बात करती हैं।
वैज्ञानिकों का यह मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा है। स्लॉथ भालू के जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं होते। ये दिन के करीब 17 घंटे पेड़ों से उल्टे सिर लटकाकर मस्ती से सोते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाते हैं। लगभग 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से 8 पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। बाघ की मूछों से उन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में काफ़ी मदद मिलती है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ जाते हैं। यह इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध से एक दूसरे को पहचान लेते हैं। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में, कराहने में, गुर्राने में अलग अलग आवाज़ और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज़ निकालते हैं। बाघ का गुर्राना 3 किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ हवा में पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बाघ इतना सतर्क जानवर है लेकिन इस सब के बावजूद आज वह खतरे में है। हाथी को उसके दांतों के लिए मार दिया जाता है, गैंडे को सींग के लिए मार दिया जाता है, शेर, मगरमच्छ और सांप को उनकी खाल के लिए मार दिया जाता है, कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। हमारे देश में बाघ और अन्य कई जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खतरा है। हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का Jim Corbett National Park, Rajasthan के भरतपुर ज़िले में घाना। इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगल को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते। सपेरे लोगों को कालबेलिया कहते हैं। कालबेलिया डांस आपका राजस्थान का फेमस है। कालबेलिया नाच में भी सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में से केवल 4 तरह के सांप ही जहरीले होते हैं, जैसे कि नाग, करेंत, दुबोइया, अफाई। सांप जब किसी को काटता है तो उसके दो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। जहर के असर को ख़त्म करने वाली दवाई सीरम सांप के जहर से ही बनाई जाती है।
और यह दवाई सीरम सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर मिलती है। आमतौर पर हमारे पेट के अंदर का तापमान लगभग 30 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। हमारे पेट का पाचक रस एसिड यानी अम्ल की तरह होता है। कालाहांडी में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है, फिर भी यहाँ के लोग भुखमरी का शिकार होते हैं। आत्रेयपुरम गांव आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। दी गई तालिका में एक तरफ खाने की कुछ चीज़ों के नाम दिए गए हैं और दूसरी तरफ उन्हें 1-2 दिन तक खराब होने से बचाने के कुछ घरेलू उपाय दिए गए हैं। तो आइए हम बताते हैं चीज़ें और घरेलू उपाय। तो दूध का क्या करते हैं हम? दूध को संरक्षित करने के लिए दूध को उबालते हैं। पके हुए चावल को एक कटोरे में डालकर पानी के बर्तन में रखते हैं। हरे धनिए को हम गीले कपड़े में लपेट करके रखते हैं। प्याज और लहसुन को हम खुले में रखते हैं और नमी से बचा करके रखते हैं। अचार से पहले यानी अचार रखने से पहले शीशी और कांच के जार को धूप में सुखाया जाता है ताकि शीशियों में से नमी निकल जाए। अगर शीशी में थोड़ी सी नमी रह जाएगी तो अचार खराब हो जाएगा यानी सड़ जाएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो चूहों, मेंढकों, कीड़े मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इनमें निपेंथिन सबसे ज़्यादा मशहूर है। यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है। घड़े से खास खुशबू निकलती है जिसकी वजह से कीड़े खिंचे चले जाते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते। कुछ बीज हवा में उड़कर बहुत दूर दूर तक पहुंच जाते हैं। कुछ बीज हवा में तो उड़ नहीं पाते, ये जानवरों की खाल और हमारे कपड़ों में अटक जाते हैं। पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर तक छिटक देते हैं, जैसे कि सोयाबीन की फलियां पककर सूख जाती हैं तो छिटक करके बिखरने लगती हैं। प्रश्न है आपका पिचर प्लांट यानी निपेंथिन्स। तो ऑप्शन है भारत में कहीं पाया जाता है। सेकंड ऑप्शन है मेंढकों, कीड़ों मकोड़ों और चूहों को चतुराई से फंसाता है और खाता है। ऑप्शन सी कीड़ों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की आवाज़ें निकालता है। ऑप्शन डी मुँह छोटे छोटे कांटों से ढका होता है। तो इसका राइट आंसर, सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी मेंढकों, कीड़ों और चूहों को चतुराई से फंसाता है और ये खा जाता है। NCERT किताबों के महत्वपूर्ण बिंदु हैं। NCF 2005 के अनुसार कक्षा 3 से 5 तक के पर्यावरण अध्ययन को 6 थीमों में विभाजित किया गया है, जो कि इस प्रकार से हैं। फर्स्ट है आपका परिवार एवं मित्र, सेकंड है भोजन, थर्ड है पानी, फोर्थ है आपका आवास, फिफ्थ है यात्रा, सिक्स्थ है आपका हम चीज़ें कैसे बनाते हैं। नेक्स्ट है मधुमक्खी पालन। तो बिहार के मुजफ्फरपुर का बोचाहा गांव, इस इलाके में लीची के पेड़ बहुत अधिक पाए जाते हैं, इसीलिए इस क्षेत्र के लोग मधुमक्खी पालकर शहद बनाने का काम करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। अक्टूबर से दिसंबर मधुमक्खी के अंडे देने का समय होता है। यही मधुमक्खी पालन शुरू करने का भी सही समय होता है। लीची के फूल फरवरी में खिलते हैं। मधुमक्खी के हर छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होती हैं। छत्ते में बहुत सारे काम करने वाली मक्खियां भी होती हैं। यह दिन भर काम करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं। जब मक्खी को रस मिल जाता है तो वह एक तरह का नाच करती हैं। उससे दूसरी मक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। नेक्स्ट पॉइंट है वह रस से शहद बनाती हैं। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है और बच्चों को पालने का काम भी इन्हीं का होता है। नेक्स्ट है आपका मधुमक्खी पालन में बक्से का प्रयोग किया जाता है। इस बक्से में चीनी का मीठा घोल डाला जाता है। नेक्स्ट है आपका नर मक्खी छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करती। मधुमक्खी के डंक में फार्मिक अम्ल होता है। अब है आपका चींटियाँ। तो चींटियाँ मिलजुल कर रहती हैं और चींटियों का काम बटा हुआ होता है। रानी चींटी अंडे देती है, सिपाही चींटियाँ बिल का ध्यान रखती हैं, काम करने वाली चींटियाँ भोजन ढूंढकर बिल तक ले जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है चींटियाँ चलते समय ज़मीन पर कुछ ऐसा छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता आसानी से मिल जाता है। आपको नोट करके लिखना है। दीमक और ततैये भी समूह में रहते हैं। जैसे चींटियां आपकी मिलजुल करके रहती हैं, वैसे दीमक और ततैये भी समूह में रहते हैं। नेक्स्ट है आपका रेशम का कीड़ा। तो रेशम का कीड़ा अपनी मादा को इसकी गंध से कई किलोमीटर की दूरी से ही पहचान लेता है। अब है मच्छर। तो मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवों की और हमारे शरीर की गर्मी से हमें ढूंढ लेते हैं। मच्छर पानी में अंडे देते हैं। डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया बीमारी मच्छरों के द्वारा फैलती है।
रुके हुए पानी में या इकट्ठा हुए पानी में मलेरिया के मच्छर पैदा होते हैं, इसीलिए मच्छरों के प्रजनन को रोकने के लिए पानी में तेल डालना उचित रहता है। इससे पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है और ऑक्सीजन की आपूर्ति रुक जाती है, जिससे मच्छर का लार्वा मर जाता है। नेक्स्ट है आपका कुत्ता। तो कुत्तों की गलियों में अपनी जगह बटी हुई होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया हुआ था। नेक्स्ट है चूहा। तो चूहों की देखने की क्षमता कम होती है, लेकिन इनके सूंघने, छूने और टेस्ट करने की क्षमता अधिक होती है। अब है आपका उल्लू। तो उल्लू अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकता है। नेक्स्ट है मैना। तो मैना झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। अब है चील, बाज और गिद्ध। तो चील, बाज और गिद्ध हमसे 4 गुना अधिक दूरी तक देख पाते हैं। चील की पूंछ खांचे वाली होती है। गिद्ध मरे हुए जानवरों को खाकर जगह साफ कर देता है और आकाश में ऊंचाई पर उड़ता है। नेक्स्ट है आपका कलचिड़िया, इंडियन रोबिन पंछी के बारे में। तो कलचिड़िया पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाती है। इनके घोंसले में पौधों की नाजुक टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई ये सब बिछा हुआ रहता है और यह छोटे कीड़े मकोड़ों को खाती है। इनकी चोंच अंदर से लाल होती है। अब हम बात करते हैं कौआ के बारे में। तो कौए के घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की टहनियाँ जैसी चीज़ें भी होती हैं। कौआ पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती, वह कौए के घोंसले में अंडे देती है। कौआ अपने अंडों के साथ साथ कोयल के अंडों को भी सेता है। नेक्स्ट है फाख्ता के बारे में। फाख्ता कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी की मेड़ में अपना घोंसला बनाती है। अब है गौरैया। तो गौरैया अलमारी के ऊपर आईने के पीछे अपना घोंसला बनाती है। नेक्स्ट है बसंत गौरी। तो बसंत गौरी यह गर्मियों में टुक टुक करती रहती है। पेड़ के तने में गहरा छेद बना करके उसमें अंडे देती रहती है। नेक्स्ट है कबूतर। तो कबूतर पुराने मकान या खंडर में घोंसला बनाते हैं। अब है दर्जन चिड़िया। दर्जन चिड़िया अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सी लेती है और उनसे एक थैली सी बना लेती है और उसमें अंडे देती है। नेक्स्ट है शक्करखोरा। शक्करखोरा किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाती है। इसका घोंसला बाल, मकड़ी के जाले, पतली टहनियाँ, बारीक घास, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल के टुकड़ों और कपड़ों के चीथड़ों से बना हुआ होता है।
नेक्स्ट बात करते हैं नर बीवर पक्षी के बारे में। तो नर बीवर पक्षी अपने घोंसले बनाते हैं। मादा बीवर उन सभी घोंसलों को देखती है, फिर उनमें से जो घोंसला सबसे ज़्यादा पसंद आता है उसमें ही वह अंडे देती है। नेक्स्ट है पंछी। तो पंछी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं। जब अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वह घोंसला छोड़ करके उड़ जाते हैं। घोंसला छोड़कर पक्षी अलग अलग जगह चले जाते हैं, पेड़ों पर, जमीन पर और पानी में। अधिकतर पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग अलग चीज़ों पर एक साथ देख लेते हैं, यानी उन पर नज़र डाल लेते हैं। जब अलग अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनका देखने का दायरा बढ़ जाता है और जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तो इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, वह अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। पक्षियों के पंख उन्हें उड़ने में मदद करते हैं और उन्हें गर्माहट भी देते हैं। उनके नए पंख आते रहते हैं और पुराने झड़ते रहते हैं। कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे कि उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरी तरह की आवाज़ निकालते हैं। पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन इनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद होते हैं जो पंखों से ढके हुए रहते हैं। पक्षी इन्हीं की मदद से सुनते हैं। अब है आपका हाथी। तो हाथी को पानी और कीचड़ में खेलना बहुत पसंद होता है, इससे उसके शरीर को ठंडक मिलती है। हाथी के कान पंखे जैसे होते हैं। गर्मी लगने पर हाथी अपने कान हिला करके हवा भी करते हैं। 3 महीने के हाथी 200 किलोग्राम वजन का होता है। एक बड़ा हाथी दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। हाथी बहुत ही कम आराम करता है, एक दिन में केवल 2 से 4 घंटे सोता है। हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की मदद भी करते हैं। अब हम बात करते हैं हाथी के झुंड के बारे में। तो झुंड में केवल हथनियाँ और बच्चे ही रहते हैं। झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है। नेक्स्ट है, इस झुंड में 10 या 12 हथनी और बाकी बच्चे होते हैं। 14-15 साल तक हाथी झुंड में रहते हैं, फिर वह झुंड छोड़ करके चले जाते हैं। अब है नेक्स्ट स्लॉथ। तो स्लॉथ देखने में भालू की तरह होते हैं, पर ये भालू से अलग होते हैं। ये दिन में करीब 17 घंटे पेड़ों से उल्टे लटक कर आराम से सोते रहते हैं। ये सप्ताह में एक बार शौच के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। जिस पेड़ में रहते हैं, यानी जिस पेड़ पर स्लॉथ रहता है, उसी के पत्ते खा करके अपना पेट भरता है। 40 वर्ष के अपने जीवन काल में ये सिर्फ 8 पेड़ों पर ही घूमते हैं।
यानी स्लॉथ का जो जीवन काल होता है वो 40 वर्ष का होता है। नेक्स्ट है आपका बाघ। तो बाघ अंधेरे में हमसे 6 गुना बेहतर देख पाते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं, जिससे उसे शिकार का सही स्थिति का पता चलता है और इससे वो अंधेरे में रास्ता भी ढूंढ लेते हैं। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ता है, दूसरा बाघ इस गंध को तुरंत पहचान लेता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। बाघ का घुर्राना 3 किलोमीटर दूर तक सुनाई देता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ के अंतर को तुरंत भांप लेते हैं। अब हम बात करते हैं सांप के बारे में। तो हमारे देश में केवल 4 तरह के ही जहरीले सांप होते हैं। इनके नाम हैं नाग, करेंत, दुबोइया तथा अफाई। जब सांप किसी को काटता है तो उसके 2 खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। इस जहर से बचने के लिए उस व्यक्ति को सीरम नाम की दवाई दी जाती है, जो सांप के जहर से ही बनाई जाती है। सांप के दांत नुकीले होते हैं, लेकिन वह अपने शिकार को चबाकर के नहीं खाता, बल्कि पूरा निगल के खा जाता है। नेक्स्ट है आपका, सांप के बाहरी कान नहीं होते, वह जमीन पर हुए कंपन को ही सुन पाता है। सपेरों को कालबेलिया भी कहते हैं। कालबेलिया नाच में सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। आपसे एक क्वेश्चन बनता है कि कालबेलिया नाच कहाँ का फेमस है? तो कालबेलिया जो डांस है आपका राजस्थान राज्य का फेमस डांस है। नेक्स्ट है आपका लंगूर। तो जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर अपने पास आती मुसीबत को देखकर एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है और उन्हें चौकन्ना करता है। अब हम बात करते हैं मगरमच्छ के बारे में। तो मगरमच्छ के छोटे छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन उसके कान आसानी से दिखाई नहीं देते। अब है छिपकली। तो छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं। नेक्स्ट है मछलियाँ। तो खतरों की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। अब है डॉल्फिन। डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ निकालती है और एक दूसरे से बात करती है। नेक्स्ट है आपका गिलहरी। तो गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। दांतों से काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिस जाते हैं। अब बात करते हैं हम बिल्ली के बारे में। तो बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं, जो मांस को फाड़ने और काटने के काम में आते हैं। नेक्स्ट है गाय। तो गाय के आगे के दांत पत्तों के काटने के लिए होते हैं और पीछे के दांत चपटे और बड़े होते हैं, जो घास को चबाने के लिए होते हैं।
अब हम बात करते हैं अन्य जानवरों के बारे में। तो जानवरों की खाल पर जो डिजाइन होते हैं वह उनके बालों के रंग के कारण होते हैं। दिन में जागने वाले जानवर आमतौर पर कुछ रंग ही देख पाते हैं। रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देखते हैं। बहुत से जानवर किसी खास मौसम में लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं, जैसे कि छिपकली। कुछ जानवर भूकंप या तूफान आने के कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जंगलों में रहने वाले लोग समझ जाते हैं कि कुछ बुरा होने वाला है। जानवरों में भी देखने, सुनने और महसूस करने की शक्ति होती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा होती है। जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं। जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते वे अंडे देते हैं। स्तनधारियों की विशेषताओं में इनके शरीर पर बाल का पाया जाना और कान के मध्य भाग में और तीन अस्थियों मेलियन, इनकस व स्टेप्स का पाया जाना प्रमुख होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, यदि कुछ प्रजातियों को छोड़ दें तो लगभग सभी स्तनधारी वर्ग के जंतु बच्चे देते हैं तथा जिन जानवरों में यह नहीं पाए जाते हैं वे अंडे देते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है घास। तो घास का पौधा जितना जमीन के ऊपर होता है उससे कहीं ज़्यादा जमीन के अंदर फैला हुआ होता है। घास की जड़ें बहुत मजबूत होती हैं, इन्हें खुरपी से खोद करके निकाला जा सकता है। नेक्स्ट है आपका बरगद। तो बरगद के पेड़ की लटकन उसकी जड़ों तक होती है और ये टहनियों से निकलती हैं और आगे बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। यह जड़ें मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देने का काम करती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम रेगिस्तानी ओक के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया में रेगिस्तानी ओक पेड़ पाया जाता है जिसकी ऊंचाई 11 से 12 फीट होती है। इसकी जो पत्तियां हैं वो बहुत कम होती हैं। इसकी जड़ें ज़मीन के अंदर 250 से 300 फीट तक जाती हैं, जब तक पानी तक न पहुंच जाए। यह पानी पेड़ के तनों में जमा होता रहता है। जब कभी इस इलाके में पानी नहीं होता या पानी की कमी पड़ जाती है तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम निपेंथिस। तो निपेंथिस नामक पौधा इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। यह पौधा छोटे छोटे कीड़े मकोड़े और जीवों को खा जाता है, यानी उनका शिकार करता है। यह पौधा लंबे घड़े के जैसा दिखता है जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा हुआ होता है और इसमें से खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े मकोड़े उसके अंदर फंस जाते हैं।
निपेंथिस पौधे को घटपर्णी पौधा भी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं बीज के बारे में। तो बीज को प्राचीन समय में सूखी लौकी में रखकर उस पर मिट्टी का लेप कर देते थे और नीम की पत्तियां इन्हें कीड़ों से बचाती थीं। नेक्स्ट पॉइंट है, पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर तक फेंक देते हैं और कपड़ों में चिपक कर तथा पानी के जरिए भी ये एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं। सोयाबीन की फलियां पककर फट जाती हैं और उसमें से बीज बाहर निकल जाते हैं। काली मिर्च, सौंफ, गेहूं आदि बीज होते हैं। नाशपाती, भिंडी, करेला, खीरा, टमाटर, चीकू आदि में बीज होते हैं। मिट्टी में गोबर मिलाने से मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता। नेक्स्ट है आपका फसल। तो एक ही प्रकार की फसल उगाने से और कई केमिकल्स को यूज करने से ज़मीन बंजर हो जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं क्रोटन पौधे के बारे में। क्रोटन पौधे ज़मीन के बारे में उसकी दिशा को बता देते हैं, यानी सिग्नल दे देते हैं। नेक्स्ट है आपका क्रोटन पौधे की जड़ ज़मीन में ज़्यादा गहरी नहीं जाती हैं। जब मिट्टी सूखने लगती है तो इस पौधे की पत्तियां सूखने लगती हैं और झड़ने लगती हैं, जिससे मिट्टी का पता चल जाता है कि मिट्टी सूख रही है। तो यह एक प्रकार का सिग्नल होता है। जड़ें पौधों को सहारा देती हैं, जल तथा खनिजों को अवशोषित करती हैं और ह्यूमस उपलब्ध करवाती हैं। अब हम बात करते हैं सब्जियों के बारे में। तो अधिकतर सब्जियां पौधों के फूल होती हैं और कुछ सब्जियां पौधों का फल भी होती हैं। हरी मिर्च, टमाटर, आलू आया साउथ अमेरिका से, गोभी और मटर यूरोप से आए, कॉफ़ी बीन्स और भिंडी अफ्रीका से आई, सोयाबीन आपका आई चीन से। नेक्स्ट बात करते हैं हम केंचुए के बारे में। तो केंचुए ज़मीन में छेद बनाकर मिट्टी को मुलायम कर देते हैं। ज़मीन को इन छेदों से हवा और पानी मिल जाता है। केंचुए मृत पत्तियों और पौधों को खाते हैं और इनके मल से ज़मीन उपजाऊ बनती है। केंचुओं को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम झूम खेती के बारे में, यानी शिफ्टिंग फार्मिंग के बारे में। झूम खेती का तरीका बिल्कुल अलग है। एक फसल कटने के बाद ज़मीन को कुछ साल तक ऐसे ही छोड़ देते हैं, उसमें खेती नहीं करते। इस जगह जो बांस या जंगल उग जाता है उसे उखाड़ते नहीं हैं, बस गिरा करके जला देते हैं। यह राख ज़मीन में खाद का काम करती है। ज़मीन को जलाते हुए आसपास के पेड़ न जलें और जंगलों को नुकसान न पहुंचे, इसका भी ध्यान रखना पड़ता है।
फिर इस ज़मीन में खेती की बारी आती है तो ज़मीन को जोता नहीं जाता, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेत में अलग अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जियां, मिर्च और चावल बोए जाते हैं। फसल के समय भी अनचाही घास और पौधों को उखाड़ते नहीं हैं, उन्हें गिरा देते हैं ताकि वे ज़मीन की मिट्टी में मिल जाएं। इससे भी ज़मीन उपजाऊ बनती है। नेक्स्ट पॉइंट है, मुख्य फसल चावल की होती है, यानी झूम खेती में जो मुख्य फसल होती है वो चावल की होती है। फसल पकने पर गांव में सबसे बड़ा त्योहार मनाया जाता है और चेराव नाच भी करते हैं। इस नाच में ज़मीन पर बांस की डंडी लेकर दो दो लोगों की जोड़ी आमने सामने बैठती है। ढोल की ताल पर डंडियों को ज़मीन पर पीटते हैं। डंडियों के बीच लोग एक कतार में खड़े होकर कूदते हैं और नाचते हैं। स्थानांतरित खेती या झूम खेती उत्तर पूर्वी पर्वतीय तथा आदिवासी क्षेत्रों में की जाती है। इसे जनजातीय कृषि भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, झूम खेती मिजोरम में होती है। मिजोरम की मुख्य फसल चावल है। मिजोरम में 3/4 लोग जंगल में रहते हैं। यहाँ खेती की लॉटरी निकाली जाती है। जमीन को साझा मानकर सभी लोगों को बारी बारी उस जमीन पर खेती करने का अवसर मिलता है। मिजोरम में मिजो भाषा बोली जाती है। मिजोरम में बांस के बर्तन बनाए जाते हैं। जिस मैदान में एक टिन बीज बोए जाते हैं उसे एक टिन जमीन बोलते हैं। कुड़ुक झारखंड की एक आदिवासी जनजाति है। कुड़ुक भाषा में जंगल को तोरांग कहते हैं। भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में स्थानीय खेती करने का रिवाज है। बेलवन का गांव कर्नाटक में है। जुलाई के महीने में प्याज उगाने का काम शुरू हो जाता है। खूंटी की मदद से खेत की मिट्टी को नरम किया जाता है। समय पर प्याज ना काटी जाए तो वह जमीन के अंदर ही सड़ जाती है। खरपतवार कुछ पौधे बिना बोए खेतों में अपने आप उग जाते हैं, जिन्हें हम खरपतवार कहते हैं। इन्हें निकालना जरूरी होता है, नहीं तो सारा खाद और पानी ये ही ले लेते हैं और फसल कम होने लगती है।